तो मैंता हूं कि बहुत अच्छे रजल्ट आएंगे और शोरो कि इसार के गड़ को दुबारा जीतनी का टाम भी करेंगे और यहां दो लोग हमें अंडरेस्टिमेट करा करते थे मैं यह मानता हूं कि जिन्या जिम्ता पार्टी और आज मी पार्टी का गठवन्न अपने आप में अरियाना में एक एतियासिक गोटिंग परसेंटेज को दर्द करने का काम करेगा और यह साबित करेगा कि आज अल्टरनेटिव के तोब तर लोगों में अपनाया भी है और आगामी विधान सबाय के लिए लोग हमें चुडने का भी काम करें इछली बार के एक इसीट बुटाले मेरी ख्यालते दे हैं मेरे थेखाते देखान सबह के वदान सबाक एक six जीतएट बद्लिख थे चुल न है पिछली बार इसार की सीट को तो किषी एक भी एक बूल नहीं भी सिर्षा दिखाते थे और नीतो जीर दिखाते थे जब भी द नहीं कर सकते हैं और यह जो भी चीजे आई है मैं मानता हूं यह तो कल सब के सामने होगी क्लियर पिक्चर भी 11 और 12 बजे के पूरे देश की हो जाएगी जो लोग एक फोबिया की वेव की बात करते हैं जनता दिखा देगी कि आज बदलाव जरूरी था बदलाव के लिए लो मैं मानता हूं कि कल अर्याना अपने बविश्चे के चुनने का काम करेगा यह तैक करेगा कि किस और अर्याना की जंता आगामी विधान सबा की इंगडाई को लेने का का उने और से यहां सिर्शाजिले के बाद आगो फरीदाबाद गुडगाओ उनकी बैठे के लिए और उसके बाद यही तेह किया है कि अगरेशिवली तो इसकी शाम से ही अपने काम को आगी लेकर चलेंगे और जो हमारा टार्गेट है उस टार्गेट को उधान सबा चुनाव में अचीव करेंगा उप तबर जी को मैं इतना बोलना चाहता हूं शायद का विले किसी और दल में लोकसभा का चुनाव का विजन अलग होता है और विदान सबा के चुनाव का विजन अलग देखा जाता है एक विदायक अपनी कौंसिट Selecty को देखता है वहीं 9 विदायक की कौंसिटंसी मिलाकर एक सांसर चुमती है और दोनों अलग अंगल्स पर लेड़े जाएंगे लग एक प्रिष्ट भूमी जरूर तह करेगा यह चुनाव जो आगामी विदांतसभा चुनाव के लिए रेस को और तेज करने का काम करेए और की बात है हमारे तो नो के नो विदांतसभा सेगमेंट्स के जो स्ट्रॉंग रूम है वो एक स्टेडियम के अंदर है वहाँ पर हमारे भी साथी तैनाथ है पुलीश भी तैनाथ है प्रशाशन भी तैनाथ है वहाँ तो कोई ऐसी खबर नहीं आई मर खबर फत्यबाद से जरूर आई थी जहां पर एक ट्रक संदूखों का आया था उसको वहां से बेज दिया गया बिना चेकिंग के तो अपने आप में कुस्ट करे जा रहे हैं केंट्रों में ड्राप करे जा रहे हैं अगर स्ट्रॉंग रूम एक बार सेल हो जाए उसके बाद इविएम की मुवमेंट की साधार पर करी जा रही है इस पर तो एलेक्शन कमिशन जवाब ते